सबसे पहले इसके लिए आपको जरूरी पढ़ेंगे तीन साफ्ट्वेर की जरूरत पढ़ने वाली आपके अपने PC में तो देखिए तीन साफ्ट्वेर वो कौन कौन से हैं पहला आपके पास Python होना चाहिए और साइट डाउनलोड करने के लिए साफ्ट्वेर को आपको यहाँ पर उपर एक साइट दिख जाएगी मैंने उसको ब्लू कर दिया है आप देख लिए पाइटन साफ्ट्वेर की जरूरत परने वाली है और दूसरा एक साफ्ट्वेर है जिसका नाम है पाइचाम यह प्रवाइट करते होगे तो उसी तरह से यह जावा में जीसित उसी तरह यह पाइटन में हमें आई टी प्रवाइट कर रहा था है यह जो पाइचाम इसकी जरूर नहीं आप एडवांस का मूल बनाई चुके हो एड़ी आफ हमारे साथ एडवांस तक जाना ही चाहते हो तो इसको इंस्टार्ट के लिए इंस्टाल किजिएगा अलाकि अभी इसकी सुरुवाद पेस में जरूर तभी नहीं पड़ेगी फिर भी अब बेटरी नानंद लेना चाहते हैं तो कर लीजिएगा तीसरा साफ्ट्वेर जो सबसे जहूरी है वह है एनकॉंडा अनकॉंडा डा लाइव लेडि दोनों पर वाइट कर देता है तो इनकॉंडा से भी वारा काम चल जाता है यदि आप आई अश्ट लेवल तक जाने चाहते हो तो पाई चाम को कर सकते हो नहीं भी कर सकते हो और फस्ट और सब्सक्राइब तो जरूर आपके पास होने चाहिए तो आपके साम अश्ट नहीं दो आपसन आजाएंगी एक आएगा नेवीगेटर एक आएगा प्रॉम्ट का देकिए विंडोज में नेवीगेटर और फॉंट दोनों चला सकते हो और यदि आपके पास मैक है तो उसमें प्रॉम्ट देखने को आपको नहीं मिलेगा सिर्प नेवीगेटर नेवीगेटर चला होई आप और मैं एक नेवीगेटर का यूजज करूंगा आप प्रॉम्ट से हुई लांच कर सकते हो जिनके पास हलकी का पावर हो एनकोंडा प्रॉम्ट प्रॉम्ट पर जैसे आप क्लिक करोगी यहां पर आपको जूपिटर नोटबुक लिख देना है अब ही देखी लांच हो जाएगा तो मैंने इसको लांच करने के लिए करती है और यह देखिए आपके सामने जो है लांच फाइनली हो चुका है तो चलिए मेरे पास मुझे प्रॉम्ट की जूरों नहीं मैं आप पर जूपिटर नोटबुक को लांच कर देना है हम अपनी कोडिंग है वो जूपिटर नोटबुक पर करेंगे और किसी पर नहीं करेंगे ठीक है तो जूपिटर नोटबुक हमने ओपन कर लिए और बाकी सारे टैप को हम यहाँ पर क्लोज कर देते हैं जो फाल्तू के यहाँ पर खूल चुके है अब हम यहाँ पर क्या करे करेंगे दौय तो यहां पर देखें जो तब सतना इसको हम दसका नूट भॉक करते हैं कर सकते हो जडी डेलीट कर सकते हो कॉपी कर सकते हो इंसेर्ट में आप वह संट नीचे में करने के लिए करने के लिए करने के लिए हैंप को सबसे हैं तो आपे ढेंगे जाये हैं जब सबसे पहले हम आप पढहेंगे अ पाइफ से यह अरियो से के प्रांग टेया होनी कि किस भी कृटी थिलू पर अफने वायरी कर जाए यानी कि आप घी मान लीजे कोई डेटा आपको पाइफ खरकाना है तो पायवल्स कर लाएफ था ने मह बना सकते हो इन विरियो वक्षाने के लिए हाँ है उसकी जगह हम variable में change भी कर सकते हैं कुछ हमाई बाद हम variables को अगें कुछ हम दूसरी values में रख सकते हैं यानि कि कोई ऐसा data जिसको हम बार बाद change कर सकते हो और इसको variables करते हैं चलिए यहां पर हम कोई करते हैं तो जादा बैतरी न रहेगा है न क्योंकि कोडिंग चल लाई है और कोडिंग में बात करना सही रहता है तो यहां पर चलिए हम एक variable बनाते हैं माल लीजे हमने एक variable बनाया इस्टुडेंट नाम का वरेवल बनाया एक कोल का चीन लगाया हमने यहां पर नाम लिखा क्या हम देखिए जब नाम हमने मौलीजे है लिखा सरद अब मैं क्या करूँगा यह मैंने एक variable बनाया बाइबरल इसमें क्या है इसमें वारेवल है इस्टींड अब ईस्टींड में आम किसका है सरद तो मैंने इसमें इसमें सरद सेप कर दिया यानि PROFESSOR student नाम का अमने फोल्टर बनाया है जैसा कि अभी तब देखिए student नाम का अमने एक variable बनाया है जो की फोल्डर है इसमें हम कोई भी वेल्यू पनी रख सकते हैं उसको फिर मिटा करके पिर दूसरी वैल्यू रख सकते हैं तो इस तरह आप कर सकते हो ठीक है आप चलिए मैं student वाल ठीक है और वह मारा जो कोड़ास में जो अमने प्रोग्रामिंग की पाहले सेल में उसमें कोई एरर नहीं है जिसका मतलब यह है कि आठीक हभी हो अब मैं क्या करूंगा अब मैं प्रिंट करूंगा देखिए इसमें कोई भी चीज हमें निकाल लिए पड़ती है तो उसको हम प्रिंट करते हैं ठीक ना तो फ्रिंट हम चलाएंगे और प्रिंट किसको करेंगे वैरीबल को क्योंकि वालु वैल्यू वैरिवल के अंदर हम कुछ भी रख सकते हैं तो यहां पर हम कर देते हैं तो देखिए हमने प्रेंट किया क्या है इस्टुडेंट तो देखिए अभी क्या निकलेगा तो देखिए मैंने स्टुडेंट के अंदर काउं सी वैल्यू रखी थी सरत और देखिए प्रेंट जब मैंने स्टुडेंट किया फोल्डर को तो उसमें ज जिसको नाम जोन, आप मैं जोन को रख देता हूं इसमें, तो आप देखिए मैं प्रिंट मिर करूंगा, इस्टूडेंट को, तो इस तरह से आपने क्या समझा, कि अज़ आधे हम कोई temporary value को श्टोर करना चाहें, तो वह हम इस तरह से कर सकते हैं, ठीक न, किसे कोई भी variable बना क करके, तो student हमने एक variable बना है, student आते रहे, हमने data save करते रहे, और फिर हम data को change करते रहे, तो variable वह है, जैसे कि बार-बार हम temporary save करना चाहें data, तो इस तरह से variable बना सकते हैं, तो I hope आपको variable clear हो गया होगा, एक folder हम बना लेते हैं, वह हमने value को data को save करते रहते हैं, और उसको change करत आता है, तो यह variable आपने पड़े, आप हम पड़ेंगे कि data types क्या होते हैं, तो data types, every variable is associated with a data type, जैसे आपने अभी देखा था, जैसे मैंने अभी आपके सामने एक example लिया था, कि यह student नाम का अपने एक variable बनाया, उसके अंदर हमने data रखा अपने नाम का, यह जो data है, इसको हम हम कुछ भी रख सकते हैं, कोई भी data रख सकते हैं, और data भी कहीं तरह होते हैं, कोई एक यह data नहीं कि मैंने नाम रख दिया, मैं कुछ भी रख सकता था उसके अंदर, तो यह जैनि कि एक variable के अंदर हम कोई भी data रख सकते हैं, और data कहीं तरह होते हैं, उनको बारे में को डिवाइड कर दिया हलाके यहांस यहां पर देख लेटे जो प्रेसिक डेटा टाइपस हैं कौन कुछ डेटा आते हैं पहला इंट इंटane अभी में सब पताओंगा आप बस वीडियो को लास तक देखते रही है आपका सारे डॉट्स कलियर हो जाएंगे अबी आपको नश् तो सबसे पहले हम देख लेते हैं basic data type तो int हो गया, float हो गया, int क्या होता है int का मतलब यहां पर integer को 60 में python में int का जाता है तो int यानि कि integer जो पूलांक होते हैं, जो numbers होते हैं 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, यह हमारे क्या है? integer है float क्या होते है, float हम उनको कहते हैं, जो decimal numbers होते हैं, जैसे कि तसमलों जिसमें आ जाए, उनको float कहते है, python में, third क्या है, भूल, proof आल्स, यानि कि हाँ या नाम जो होते हैं, उनको भूल कहते है, complex, यानि कि आपने पढ़ा होगा पर j यूज करते हैं, complex में, python में, ठीक ना, तो उसको हम complex data type कहते हैं, जैसे 5, एक साइगी, जाम पलावाई से देख लिजे, 5, j, प्लस, 8, तो यह किस तरह का data type है, complex data type, फिर को उसे data type होता है, एक होता है, string data type, जैसे कि मेरा अपने नाम देखा था न, तो वह string था, क्यों क्यों कि मैंने doubleizer के अंदर लिख था, देख लिजे, string की आउती है, उसको हम singleizer, doubleizer, tripleizer के अंदर हम रखते हैं, तो हमने doubleizer के अंतर अपना अंदर अपना, आम ने नाम रखता था, तो हमारा जो data type था, सरद, यू कुछ तरह का था, string था, क्योंकि मैंने उसको doubleizer के अंतर गद यह फैंड रखह थाओ और इसमें आसपास आप ब्रेक्ट भी लगा सकते है मैंने सबस्ट में नहीं लगा थे लेकिन अफ लगा सकता हुँ जुरुद नहीं हो इसे भी हो जाता है कि इस तरह का जो bracket dictionary type में data time में हम लगाते हैं set में भी और dictionary में भी same तरह का आप देख सकते हो bracket का use किया जाता है data time में तो अभी आँगे आपको पता चलेगा बस मैंने आपको छोटी सीट introduction आपको दी है और कुछ नहीं तो चलिए यहां पर सबसे पहले तो समझ लेते हैं कि यह सारी चीजें होती गया है तो अपर इमने basic data type खोल लिया है इं इंट में कया आता है 012345678 यो सारी क्या होती है in teachers वोते हैं integers का और ही नटा में कबने ने कहते हैं, 01234 इस तरह से आफ चितना ले जाईए तो इंट में आती है फ्लोटj data type data देखिए सारी को data कि यह टाइप है हर वैरियस का में अमें इक Data रखते है में नहीं को देटा कई तरीके क्या हो सकता है इंट तरहे का ऊसकता है निए अ जी 30 विक्तियर भुलते रहे हो सकता है Ав्लाइंट आरा में vinegar खो आसे HERE चुकछहाー मinkyण तरह और ये 0123 का डेटा टाइप होता है complex की बात की जाए तो फाइव जा प्लास एट या फाइव नाई मतलब जे जहां पर इंक्लूड करके हम लिखते हैं तो इस तरह सब complex टाइप कर डेटा टाइप होता है सब्सक्राइब ये अब एच्छक इंळेन कॉछ झरेरों आपको सैन्चे तरह आख थैलके फल्सक्राइप मेश्क्राइब6 ना प्रभान अपर आपको जांपल लिया था ज़्या के पिछला भी मैंने बताया तो उस इस्ट्रिंग थी त्योक्रीज आप zh अभी आंगे आपको समझ जाएगा बस अभी आप सुनते जाएए टूपल्स की बात करते हैं टूपल्स जो होता है वह इजन अन आडर इजन आडर कलेक्शन ओफ एलिमेंट्स इंक्लोज वी दिन अभी आप इतना समझ लिजे टूपल्स जो है छोटा बरेकड यानि के स्माल के अंतरगात हम जो भी टाटा रखते हैं उसको टूपल कहते हैं और यह दोस्तों जो होता है वह इम्म्यूटुबल होता है इम्म्यूटुबल का बात करें तो इसको चेंज नहीं किया रखता है टूपल को ठीक ना और इसमें फराक होता है भी आंगे आपको पता चलेगा है लिश्ट की बात करते हैं तो लिश्ट जूँनली यह होता है और फिए क सुनता जाईगे तो डिक्सनरी की और ब्रेक्ट के बीच का ब्रेक्ट होता है इस तरह का ब्रेकट उसके अंतरगत यानि कि इसके अंतरगत हम डिशनरी के जो डाटा होता हुआ रखते हैं और ये भी मुटवल होता है यानि किसको भी चेंज क्या रखता है डिशनरी के अंतरगत रख्के हुए डेटा को भी जैट की बात की जाएं सेट भी देखिए वही वाला बैकट यूज हुआ है जो दिस्टरी में यूज हुआ है और सेट जो होते हैं इसमें डुपलिकट अलाओ नहीं होते हैं आपको भी उसकताँ ना समझाएं लेकिन आप मोटा मोटा बस इतना समझेे की इंट फ्लोट बूल कॉंप्लेक्स किसे कहते हैं ठीक ना किस तरह एक इंट फ्लोट बूल कॉंप्लेक्स किस तरह के डेटावेस को कहते हैं डेटावेस को कहते हैं तो अभी चलिए इसका एक जांपल ले लेते हैं इंट फ्लोट बूल कॉंप्लेक्स का ठीक है और इसको देख अब्रेटा नेक्सके सब्सक्राइब को कहते है अबmetics शयुआ सब्सक्राइब यह है यह कितना आया? 88. तो यह जो 88 आया है आप पता ही किस तरह का data लेस है? sorry data type है अभी देखिए आपको नहीं पता है तो तो यह पता करे जाता है print लिखने जाएना आपको और यह में type पता करना है तो type पता करना है ठीक न? आपको प्रेस रखना है और इंटर बतन था गिए और यहां पर आपको पनग ना समझ जाता हो तो आपको क्लिक करके आप कर सकते हो हाला कि आल्ट आपको प्रेस्ट रखना है और इंटर बटन एक बार दबा देनी है आपको पता चल गया होगा तो यहां पर देखो तो इस ने बताइए इंट तो दोगी आट्रमेटिक इसने बता दिया कि इंटर टाइप का इट टाइट था इन एज उकल्ड विप्टिसिक्स प्रेंट हमने क्या किया एप्लस भी यानिकि प्रिटिसिक्स प्लस थर्टिट्ट पूज इकॉल टूट इट और जो हमने इसका टाइप चानने का कोशिशिश्ट तो इसने आट्यमेटिक पाइटन ने बता दिया कि इंटीजर टाइप का डटाइप है अब हमने इंट का ले को देते हैं ठीक है ए माइनस बी स्वरी यहां पर गर्वन हो गया तो आपर प्रिप्टी आ लेकर के हमें चुकि फ्लोट टाइप का डेटा टाइप लेना है तो यहां पर हम फाइब ना लेकर के 52.5 यानि कि हम एक डेसिमन लगा देते हैं ठीक ना क्योंकि फिर फ्लोट टा हो है ना क्या है तो हम इसको प्रिंट में आपकी बार ए-मानस बी रिकर के चिदा देंगे तो अर्टोमेटिक वो पता रदेगा तो समझी बेश्य धियां से दिमाग लगा है तो पर बिंट की बाद करें तो अपर हम सी जो है अप्रिंट करेंगे तो आल्ट प्रेस रखना ह पर दवा देनिये और यह देखिया हमारा जो अंसर आया है कितना है माइनस 47.5 अंसर है आया है अब हम इसकी हम यह पर जाच करेंगे कि यह झानने का खुशिस करेंगे और यहां पर जो सब्सक्राइब निकली एं वने क्लिए प्रोटाइप की टेटाइब की तो मैं कोई नहीं बता रहा हूं यह फाइफन खुद बता रहा है कि प्लोटाइब के टिटाइब थी अब बागे आप को कोडिग नार्फ प्रेस रखेंगे एंटर दावेंगे और यह हमारा रण हो जाएगा प्रू आचुका अभी प्रू मैं पता नहीं किस ताइप का डेटा टाइब है तो एक ही एक है हमारा वेरिवल है प्रिंट और टाइप किस वेरिवल का जाचना है ए आर्ट बता दिया इसने क्या बताया बूल टाइप का डेटा है वही तो मैं भी गह रहा था तो यही चीज़े हैं और लास्ट और चेक कर लेते हैं कंपलेक्स टाइप का डेटा टाइप का हम एक्जामपल ले लेते हैं तो कंपलेक्स का यहाद एक्जाम्पल कहीसे लेंगे ए लिखेंगे एज इकोल्टू लगाएंगे आप देखिए हम जब कोई भी कॉम्प्लेक्स टाइप का डेटा लिखें तो याद रखिएगा कि हम इस तरह से 5 आपने अभी तक पढ़ा होगा तो वह यहां पर ना यूज करके पाइटन जो है वोच सिर्फ जे को समझता है ठीक है यह साई वाई जो भी आपने पढ़ा होगा किताबों में वह आप मत लिख करना वरना यह पाइटन आपने नहीं चलेगा तो 5J प्लस 8 हमने बनाया और इसक और जैसे हमें वर्यवल को प्रिंट करेंगे तो 8 फ्लस 5J आ गया वापको होगी हमने लिखा तो तो 5J फ्लस 8 अंसर आया 8 फ्लस 5J आई सो पैसे तो ऐसा कई से हम आपको बताते हैं कि पांच में चार जोडो 5 में पॉर जोडो या फ्लस 5 जोडो बात है कही है तो इसलिए य जो एट प्लस थाइप जो गया तो इसमें को दिक्कत वाली बात नहीं है तो नेस्ट की बात करते हैं आप इसका टाइवन चेक करने तो टाइब हम कई से चेक करेंगे ताइप और किस वरीबल का टाइप चेक करना है ए लो आगया किस तरह की क्लास निकली कॉंपलेश टाइप इस टुबल कर अईलेदी और पाइलली आमने देखा हमने सारे ट्रेक टेक डेटा आपको एकजांपल लेकर कि आपको दिखाए थिक बताया भी और दिखाए भी वे इंट टाइप का डेटेटाइप अवह देखा की वरेवलक एंदर गाथ हम कितने थेकर डिटा रख सकते है इंटेटाइब करते हैं फ्लोट टाइब करते हैं अभी अपने स्ट्रिंग टूपल्स डिक्शिनरी सेट का एक्जामपल नहीं लिया कि अभी आपको पढ़ाई भी नहीं है और कुछ समझ भी नहीं आएगा जो में चीजे थी मैंने आपको बताएं चलिए आंगे बढ़ते है जो कि पाइटन में यह स्मालेस्ट मेंनींग होते हैं नोओ क्या में उनका पाइटन टोकेंस करते हैं। और गया होता है ऑचना कीवर्स यह सब्सकेर तो इनको अभी आपड़ लेंगे और पईं ऑपरेटर से सब्सक्राइब्स थे त्शपर इस प्र द्वांदेडें अरब OS भी तीन तरही के होते हैं ध्याव से अमने गया पालीजिया यह रिखते शाय गए हैं कि ये ब्लसा की थी तरहे के होते हैं अब यह कौन से तीन तरीकी होते हैं आर्थमेटिक ऑपरेटर्स जैसा कि आपको नाम से पता चलता होगा इन्दी वर थो अंक गुएती और relational operators, logical operators, तो चलिए है, सबसे पहले हम पर python operators को भी देख लेते हैं, उसके बाद python keywords देखेंगे, उसके बाद identifyers देखेंगे, लेकिन python operators पर अभी focus कीजिए, कफी लंबा है, तो python operators में तीन तरह के operators होते हैं, तो चलिए, हम आ चुके है, python operators पे, तो python operators में हम देखेंगे, क्या तीन तरह के operators, arithmetic, relational, logical, सबसे पहले हम आपे, arithmetic operators को देख लेते हैं, और यहां पर कुछ coding चलाते हैं, तो arithmetic operators, यानि कि, चोल घठाना गुड़ा भाग, तीक है, यही चीज़े हैं, arithmetic operators में, तो typecasting भी है, और board वास का लाब ही है, तो यह भी सारे चीज़े, देख लेते हैं, arithmetic operators, उसके बाद relational operators देखेंगे, उसको logical operators देखेंगे, लेकिन जो python operators ही, लंबा सब्जेक्ट है, तो अभी ध्यान से समझेगा, दिमाग यही लगा दीजिए, सबसे पहले समझते हैं, arithmetic operators का, तो इसमें, arithmetic operators हम स्टार करें, उससे पहले एक नियम समझ लीजिए, वह हता है, board mask का नियम, क्यों है, board mask, तो board mask का नियम क्या गयता है, तो इसे माल लीजिए, अभी मैं इसारा को जटा देता हूँ, थाकि confusion नहों, तो यहां पर देखेंगे सारा कुछ मैंने delete कर दिया, अभी मैं board mask का नियम आपको बताता हूँ, लेकिन उससे पहले पहले एक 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 जामपल लेते हैं, माली जा हमने a is equal to लिया कितना, 22 लिया, b is equal to कितना लिया, 62 लिया, c is equal to कितना लिया, c is equal to हम एक function मनाएंगे, कि a into b, और total अपान, c, नहीं, a, अब आप कहोगे कि इसमें हम क्या करा है, चलीज का उट आपको एक जामपल लेते हैं, जादा लंबा नहीं लेते हैं, जाकि आपको भी समझा जाए जाए, तो a is equal to 25 मैंने कर दिया, और b is equal to 50 कर दिया, और c is equal to मैंने क्या किया, n to b upon a, तो अब यहां पे c को हमें साल्व करना है, सिंपल सा एक छोटा सा कोर्शन है, आपको इसे सा जाए है, कहे का नियम, बोर्ड मासका, यह नियम हम से क्या कहता है, कि b से सबसे पहले हम क्या साल्व करेंगे, bracket, सबसे पहले priority किसको दी जाएगी, bracket को, अजब अगर bracket नहों जो हम किसको फॉर्ट आटी देंगे, हम देंगे priority roots को, under roots को, अब मैं यह आपको बताओंगा कि roots ह बहुत पता होना चाहिए बहुत फुरानी चीज़ आती से गाई जाती है तो बोर्ट मास का मियम आपको बता रहा है सब सबस्क्राइब ब्रेकट देखा जाता है विदी ब्रेकट ना ओ तो उसके बाद रूट से जेखते हैं यानिकि अंडर रूट आता है कहीं पर अगर सबसे आखरी में आता है जब कुछ नहीं बसता है जब कुछ नहीं बसता है सब्सक्राइब गठाना इसको सबसे बाद में लिया जाता है तो यह आपने समझा बोर्ड मास का नियम और ब्रेकट मैंने बताया कि सबसे बहले ब्रेकट को प्रियोटी दीजाएगी उसको फ्रियोटी दीजाएगी उसको बाद भाग यानिक डिवीजन उसके बाद फ्रेकट मैं जिसके पाथा उसका लगा देता हूँ तो ब्रेकट भी तीन त्रह के होते हैं उनको भी समझ लीजिए । में बड़ा ब्रेकट होता है इसको कहता है यह र प्रिंट को करेंगे हम प्रिंट करेंगे सी को और अंसर देखते हैं हमारा क्या आता है है अलांकि यह तो आपको पता होना चाहिए अब हम प्रिंट करेंगे तो यह पर जो हमारा अंसर आया है 50 आया है का है तुसमें देखिया किया है एंटो बीपान एंटो बीटो पहले करेंगे नहीं भी अपाने सालो करेंगे यह निदिक प्रिंटी फाइव जिक जो तू और ज कि देखेंञे हैं आधने प्रिंट करेंगे तो प्रिंट कर देखेंगे और है और याहां पर कुलास निख लिए है तो फूट टाइपक का叠काी कि देखा यैँ बेखार तो सही में फ्लोट ही टएट का डेटा है क्यों 50.0 फिजल लगार्यगा है जरसल कोई भी फ्रोग्राइमिंग जब बनाई जाती है तो समें डेसमा लियानिकी फ्लोट टाइप का डेटा का यूज चाहिए तो ज्यादा बेतर रहेगा कि इससे आफका इंट टाइप का डेटा दोनों उसमें कवर कर लिए जाते हैं इंटे टाइप को डेटा कर दिया लो इंपलिसेट इंपॉस इंप्लिसित इंप कास्टिं वहास है जैसे पितन बैमने को यासिकान भी चिपन्तंचन को ड् together, और एंपनी तरफ से आपको कुछ लगाना चाहा रहा है ठीक है मतलब पाइथन के मतलब system change करके हमें मतलब अपना data लई हुए है कि प्रोट ना करके हम इसको जबरतस्ती int में लाम है तो वह कई से होगा इसको हम कहते हैं इस तरकीब को कहते है है explicit अब देखिए मैं कैसे इसको जो फ्रोट में आया था उसको मैं किसमें करवट कर देता हूं इंट में करवट कर देता हूं तो इसमें सिर्फ आपको थोड़ा सा ध्यान रखना प्रता है और यहीं से आपको समाझ जाएगा कि कैसे जारा कुछ कुछ काम करता है क्यों में ड हुआ है इसको क्या बतायांगे कि इंट वैल्यू है आपको कहले सकी से और तो इसे होगा इसमें इंट लगा दो आंगे और इसको रेकेट के अंदर लग देंगे खिए अ ठीक है अमने ब्रेक्ट के अंदर 2.5 को रख दिया और एक हमने ऐसे अब द्यान से समझें एक हमने बनाया ई उसका नाम में रखा ए a वन्या मने बनाया जुसमें हमने अपर क्मेंट करें है? कि को काई फाइटन में जब जब कवेंट की जाती है तो यह जो है जा तका है नहीं पृट्ट की जाएगी तो यह जोह हुआटा इंट फॉर्ट तैप का था A plus B, और print किसको करेंगे C को print करेंगे और RUN कर देते हैं, तो आपने जब हमने RUN किया तो आपने क्या देखा, आपने देखा कि यहां पर आपने यहां पर देखा कि जो data था, वो कईसा था, A में, A variable में जो data था फ्रोट टाइप का था, लेकिन अमारा जो final answer आया अभी हमारा उसको मैंने इंट में बता दिया कि यह इन्ट टाइफ का डेटा है लेकिन इसमें चीज भी हुई है अपने दियान से देखा हो तो क्या हुई है कि हम ने जब 50 में 2.5 जोड़ा तो 52.5 आना चाहिए लेकिन आया कितना 52 क्यों आया क्यूं आया क्यों है तो इसलिए कहा जाता है कि फ्लोट टाइप का डेटा लिया जाए तो ज्यादा पेटर रहता हूँ दोनों को पड़ लेता है तो यहीं चीज़ हुई है और यहीं पर दिया आप इसके छोटा सावी आप चेंज करत होगे इसमें तो सारा आपका क्या करा है पानी पर जाएगा क्या होगा जैका यहां है को यह स्ट्रिंगि क्तिक करते हूं और श्ट्रिंग की खाषथ क्या होता है उसको उसके अंत्रम के represents तो इसको में होगे हैं फगे अब क्या करद देगी स्रेंग मजब जोड़ जोने गोंत अब तो कैसा ईंट आ अपको पता है है कर देंने के माइट के एक good Ugh प्रुटी किस तरह का डेटा है इंट टाइप का डेटा है और अब इसको हम जड़ा प्रिंट करा देते हैं C को और देखते हैं क्या आता है यह इसने एर्र दिखा दिया है तो अभी एक चीज़ रुग जाईए इसको भी मैं क्या कर देता हूं एश्टी आर में रख देता हूं कि तो इसको मैंने डवल आईजर के अंतरगत रख दिया और आप देखिए इसको मैं जब प्रिंट करा हूँगा देखिए कोई एरर नहीं आया वह आराम से प्रिंट हो गया क्यों प्रिंट हो गया किकी देखिए जो उसके अंतर का चीज रख्की यूई थी वह था इंट देखिए ए वेरिवल के अंतर गथ अंतर गथा लेकिन दब हमने उसको क्या बताया कि है अश्टीयार है और जो प्रिंट करता है ना कि उसको एडिशन करता है और यह वह था जाव जोड़ोगे जावले वैल्यू कुछ भी हो तो फॉन का टिनेट करेगा और इस तरह से आप टाइपकास्टिंग के जरिए इसमें जो पाइथन यानि की जो इंपलिसिट का प्रोग्राम चलाता है आप उस अपने अत्मेर्टिक ऑफचले को आप टे समझ लिया आम सम्झेंगे रिलेशनल ऑफचलेस्टें इस परिस परियंगे ये उडिये जन्य पेर इस चभू लगी चलते है अब यहां पर इसको सब को शमटा देते हैं था कि सब ठीक दिखे और तो यहां पर माली जी हमने लिखा A is equal to 50, B is equal to 20, अब हम इसमें चेक करेंगे कि A, B के, A, B से बढ़ा या नहीं बढ़ा है, तो A मैं कहे रहा हूं, चलिए इसे हम कर लेते हैं, हम चेक करेंगे कि A is greater than B है या नहीं है, तो इसने बता दिया true, A, B से बढ़ा है, सही में 50, 20 से बढ़ा होता है, वह उसने बता दिया और इसमें कोई बढ़ा, कुछ है नहीं, और देखिए, A, B के बराबर चेक करेंगे कि बराबर है या नहीं है, तो देखते हैं, यह आट्र करेंगे करेंगे, प्रिंट लगाते रहो, तो यह देखिए, वही चीज आए कि कोई समय कुछ गलव रहो नहीं होगा, तो इस तरह से आप चेक कर सकते हो, तो एक मैं यह भी चेक कर लेता हूँ, यह देखिए, तो इसे आप करके देखिए, तो मैंने चिन आपको सारे दिख यह देख लिजिएगा, कईद हैँ, कि यहाँ सही बात है, देखिए, तो क्यों प्रूब आया कि A is not equal B, देखिए, not equal का जुगा पर चिन बनाए, देखिए, हम साधार आटे हैं, जो अपनी copy में लिखते हैं, तो एक बार डवल बरावर का चिन लगाते, एक बार डवल का च जो नहीं है, क्या बात सही है, तो उसमें कहा हाँ true, तो इस तरह से आप देख सकते हो, और भी देखिए है, is greater than इस तरह से आप देख सकते हो, सारे कुछ करकर के, आपना program बना कर देख लिजेए, मैंने सारे चिन आपके सामने लिखी दिये हैं, बात कर लेते हैं, आप और ओओतर नोट पहले टांड अपरेटर को अन इसतरह से जो सिंबल कुल मिला कर अप्राइल कर थो को था है कि नौर का से कि व्यूंट प्रफार्ट आप इसका यूश कही से होगा जैसे आएंड आपरेटर में देख लो एंड आपरेटर एक्जांपल में लेकर क्या को दिखाता हूं तो यहां पर कोडिंग पर आ जाते हैं और यहां पर यह सारा वुश अठा देते हैं आप देखिए यहां पर मैं प्रोग्राम बनाऊंगा तो देखिया आल्ट इंटर कि अप्रण किया अब मैं यहां पर पता करा हूं कि इस एच ग्रेटर देन भी वने क्या का इस ग्रेटर दन भी एंड बी इस लेसर दिन ए देन आने प्रेटर भी आप यहां पर समझेंगा तो देखिये मैं अब यहां पर किसको करो रिंटे करो का अब देखो मैं इसको क्मांद दिय क्या क्मांड दिय है मैंने का है A is greater than B देखिए जो and मैंने use किया है इसकी जिगा पर मैं and का जो symbol है and वाला जैसे कि अभी वाने आपको दिखाया था उसको भी use कर सकता था लेकिन मैंने use नहीं किया है ठीक है तो उसको भी किया जा सकता था तो देखो यहां पर दो कंडिशन हमने लगाई हमने का A is greater than B और बीच में चिंड का एगा लगा हुआ एंड का ठीक ना तो A is greater than B आप पता ही है A is greater than B प्रू है या फाल्स है तो A is greater than B याने कि 50 is greater than 20 सही में 50 20 से बढ़ा है तो याने कि यह क्या हुआ रवा यह हमारी पाइली कंडिशन प्रू हो गई और जब यहां पर भी चलिए तो देखिए आपर अपरेटर का देखिए एंड आपरेटर वाला बाक्स देखिए यह पहला वाला एंड आपरेटर का तो पाइली इंपूट जो है वो हमारा सबसे हैं और दोश्रा देखते हैं क्या है और अटमेटिक हम आउटफुट है, इसे पता चल जाएगा फिर हम रूटकर आवे कराके भी कोड को देख लेंगे, अब दूसरा जो हमने क्न लगाई है कि 22 अपसी जो ए से चोटा है, यानि की 20 जो ए 50 से चोटा है, कंडिसन कई सी अब बताई है सही कंडिशन है कि ट्रू तो यानि कि ट्रू एंड ट्रू क्या बनेगा पहला इंपूर टू दूसरा इंपूर एंपूर आप टू आउट्फिट क्या मिलेगा सबसे लिए चार में देख लिए तो इसको अट बीरन करा देंगे को दिक्कत की बात नहीं है तो ज यह चीज़े प्रेंट कर देगा भी खटाक से ठीकिस में जो दोनों चीज़े प्रू प्रू हो चुकी है और जो अब फूर निकलेगा प्रू नहीं लिख देगा उसका मतलब यह एक प्रिंट कर देगा वैसे वह प्रिंट नहीं करता एरड़ दिखा देता तो देखिए कि अच्छी जिसमें लगा लेते हैं कि आपने क्या देगा कि एंड अब एंड की जगह मैं आपर सिंबल भी इसका यूज कर सकता हूं सिंबल भी उच करके दिखा देता हूं ताकि कन्फूजन ना हो कोई तो देखिए हमने एंड आप चाहिए लिख लो पचाहिए एंड का स तो यहां पर कंसंवाल कर देते तो यहां पर फ्रिय्ट यह नहीं होता है हूसको रनकर आंके देख लेते हैं क्या प्रिंट बत करेगा नहीं करेगा अच्छा, और operator में जो होता है, यदि आपको print कराना है, तो उसमें a को आप रखना पड़ता है, और का मतलब क्या होता है, या, यानि कि कोई एक चीज़ आप ठीक करती है, जैसे एक्जामपल ले लिए, एक्जामपल बली हरता है, इप a is greater than b, और आप मैं यूज़ करूँगा और operator को, और मैं क्या कहता हूँ, कि a is lesser than b, मैं कहा रहा हूँ, a is lesser than b, और मैंने फिर वाई यूज़ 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 की, और मैं इसको print करूँगा, print करूँगा, a is the greatest number a is the greatest number, ठीक न, मैंने क्या किया, मैंने देखिया, पहले माझे मैंने end लगा यह था, अब की बार मैंने और का एक बना रहा हूँ, ठीक न, और, तो इसमें अब क्या होगा, देखिए पहली वाली जो condition है, a is greater than b, मैंने बलाई, 50-20 से बड़ा है, सही बात है, लेकिन इस बार मैंने जान भुष कि दूसरी जो condition है, वो गलात कर दी, मैंने क्या कहा, कि a जो है वो बीस ぇ चोटा है, यानि कि 50-20 शे बड़ा है, क्या छोटा होता है, नहीं होता है, तो यह जो पहला यदि देखिए जा Kayla कंडिशन तो यह प्रू है, बजब के दूसरी कंडिशन देखिए है तो यह फालस है और ट्रू और फालस को W तूए पर यहां पर क्या निकलेगा वू तो कोड हम जब रन कराएंगे तो यहां पर जो कोड हमारा रन होगा देखिए आटोमेटिक फ्रेंड कर देगा ए इस तरह से जो है आपरेटर्स हमारे बार करते हैं लोजिकल आपरेटर्स भी मैंने आपको दिखाया पाइलली एक लास्ट ऑप्रेटर होब चाहें नोट अप्रेटर इसको गिरेंगे लिए अन्प प्रेसित कराएं तो फुलित इख लेता हम अब एक रम चाहिसे को तो यह अनुट्ट्ट्र को ठाद मिनक्वित आप होगा। तो देखते हैं यह आपर क्या लिखा है कि यदि ए जो है 20 से बड़ा ना हो क्यागा है कि ए जो है 50 जो है 20 से बड़ा ना हो तो यहाँ पे ए को सबसे बड़ा नमबर दिखा दो तो इसका देखिया फोजिट बिलकुल हो जाता है और कुछ नई इसमें होता है तो इस तरह से आप जो है इफ का भी यहाँ पर यूज कर सकते हो तो इसमें माल लिजिए यहाँ पर इसका दूसरा लेना पड़ेगा तो यहाँ पर माल लिया मैंने यह जो है वो कोई एक इंडि करते जिए तो इस तरह से जो होगा है आप यहाँ पर नॉट का भी यूज कर सकते हो तो नॉट का भी आपको मिल जाएगा यदि आप पॉल्स करोगे तो प्रू मिल जाएगा टू कर जाएगा बिल्कुल उसका बज़ूट मिल जाता है और नॉट अपरेटर्स का भी इस तर कर लिए लग् musicians देख लिया आपो देखेंगे पाइफन क्वेर्स था the motivella तो पाइफन पीवट्स का सukaण देख लेते हैं तो पाइफन की वाट डिजिए यहां पर फाइफन पाइफन पीवस्क्राइब किया होते है इनको सब्सक्राइब पाइटन में माना जाता है ठीक ना यी रिजर्व है इनको आपका वी वारियवल बनाने में यूज मत करना वहना आपका प्रोग्राम गरवल जाएगा क्यों नहीं यूज करना है कि इसके अभी कुछ यूज होते हैं इसे इफ का देख लिजिए मैना भी आपको यूज दिखा प्रोग किया जाते हैं इनका मतलब कुछ सावधानी आपको ध्यान रखनी है फाइटन इंटिफार्स के अंतरगत वही है कि आपको कभी भी को स्पेसल करेक्टर से जो आपका वारियवल है इस तो यूज नहीं सुरुआत नहीं करना यह स्पेसल करेक्टर जैसे आपने कोई दोने कई वनाया वह बड़ा चैनि का लगना धिया तो जो तोनोव जोने के किया हो चीजा थे ठीक है नहीं स्पेसल कź नहीं होना चाहिए तो यह भी सी यादन रखना तो यह बैप ले모कर चैनल चीजिण एखना पाट लेटर कनी показ रप पर दिचिट लिटल यत Или प्लड़ क तो यह वह लोग यह वो हैरीबल यह दो संगयों धून पवाइबार होगा नहीं होगा एक राए मतलब 25% की विरह आप आपके रह थोगे डिर्ट्रल्स हो आत मेंगा से मुंस में हुता है कि परिछोषन हो या मतलब बैंन को है रहते है जाँ नहीं तुझेट रहते है जहां कि breeds जो एक है डिटा वह अपना अपने आप में है टिक ना ओई लो वर्ड की बात कर लो जैसे कोई भी मेनिंग अब ले लो तो उसी के को लेगी ना कि उसका मतलब कुछ निकल जाएगा तो इसी तरह से आफ ले लिजी इस्ट्रिंग का ले लिजिए जांप पर स्टेंग और या देखने को आपको मिल जाते होंगे लिटरल्स तो यह कांस्टेंट होते हों कुछ नहीं होते हैं तो आपको मैंने आपको बहुत चीज़ें बताई ठीक ना और सारा कुछ मैंने प्रैटिकल भी करके आपको दुखाया ना कि सिर्फ बताया और वीडियो दिए अच्छ लाग